भाई टाटा आईपीएल 2024 का मुकाबला नंबर 11th जो कि खेला जाएगा लखनऊ वर्सेस पंजाब के बीच शाम के साढ़े सात बजे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इस मुकाबले के बारे में पूरी डिटेल्स में हम लोग कवर करेंगे, जिससे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों से रिलेटेड मेरी डाउट कवर हो जाए और हमारे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के ग्यारह प्लेयर्स आसानी से क्रिएट हो जाए। ठीक है, तो मैं पूरी चर्चा आपको करने वाला हूँ इस वीडियो में, आसानी से इस वीडियो को देखते रहिए। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेता हूँ लखनऊ वर्सेस पंजाब के बीच यह मुकाबला खेला जाएगा, लेकिन दोस्तों एक ट्रिक ये आती है कि ये लखनऊ के होम ग्राउंड में मुकाबला खेला जाएगा। तो दोस्तों लखनऊ के होम ग्राउंड में मुकाबला खेला जाएगा तो लखनऊ के बैट्समैन और बॉलर्स किस तरीके के प्रदर्शन करते हैं ये भी आपको ट्रिक को फॉलो करना ही होगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले बात कर लेता हूं इन दोनों टीमों के बीच पिछले जो मुकाबले खेले गए हैं उसमें कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट पिक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो केएल राहुल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, निकोलस पूरन, जितेश शर्मा पंजाब की तरफ से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बट यहाँ से शिखर धवन भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस टुडे के मुकाबले में कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इसके बारे में कोई भी नहीं बताया। ठीक है, तो चलिए इन दोनों टीमों के बीच सबसे पहले हम लोग पिच रिपोर्टिंग चेक कर लेता हूँ। पिच रिपोर्टिंग चेक करने से पहले बात कर लेता हूं अपने telegram channel के बारे में, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है और वहां पे मेरी फाइनल टीम 10 मिनट के बाद मिल जाती है। ऑलरेडी मैच स्टार्ट होने से 10 मिनट पहले आपको टीम वहां पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, पूरी फाइनल टीम। उस टीम से खेल के आप लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों को विन कर सकते हो, ठीक है, आसानी से। तो जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, हमारे साथ जुड़ जाइए और हमारे और आपके टीम में जो प्लेयर्स होने वाली है उसकी बायोडाटा पूरी आसानी से चेक कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए बात कर लेता हूँ इन दोनों टीमों के बीच पिच रिपोर्ट की, क्योंकि पिच रिपोर्टिंग चेक करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 100%, क्योंकि माना जाए तो आपको 2 करोड़ लोगों को हराना है तो आपको मैच से रिलेटेड सारे डाउट को कवर करना होगा, तभी आप लोग काफ़ी पैसा विन कर पाओगे। क्योंकि जो बंदा रैंक फर्स्ट पे आता उनकी प्रोडक्शन काफ़ी हार्ड होती है और पूरी ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स को सटीक बैठाता है, तभी वो रैंक फर्स्ट पे आता है। तो यदि आप लोग चाहते हो विन करना ज़्यादातर पैसा, तो चलिए पिच रिपोर्टिंग चेक कर लेता हूँ सबसे पहले। सो भाई लखनऊ वर्सेस पंजाब के बीच ये मुकाबला खेला जाएगा, उसकी पिच रिपोर्टिंग की बात की जाए तो पूरी बैलेंस्ड पिच पे ये मुकाबला खेला जाएगा और बैलेंस्ड पिच के साथ साथ आपको रन का स्कोर काफ़ी नॉर्मल देखने को मिल सकता है। ठीक है, पूरी नॉर्मल। विनिंग रेट की बात की जाए तो 60% है जीतने का चांसेस लखनऊ का और 40% जीतने का चांसेस पंजाब का हो सकती है। अब माना जाए तो लखनऊ के होम ग्राउंड में मुकाबला खेला जाएगा तो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिक हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले चलता हूँ मैं ड्रीम इलेवन में। अब दोस्तों मैं यहाँ से आपको बताऊंगा उन 11 प्लेयर्सों के बारे में जो आपके लिए 100% इंपॉर्टेंट है एंड 11 नंबर मुकाबले में इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, तो उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आपकी टीम यदि ड्रीम इलेवन में रैंक फर्स्ट पे आती है तो आपको 2 करोड़ रुपये दिए जाएंगे और यदि सेकेंड से लेके फाइव नंबर के बीच आती है तो आपको एक करोड़ रुपये दिए जाएंगे। तो कौन से ट्रिक को फॉलो करना है जो आप लोग इतना पैसा विन करोगे, किस तरीके से टीम बनाना है, कौन कौन से प्लेयर्स को ट्राई करना है, कौन कौन से प्लेयर्स को ड्रॉ करना है, ये तो वक्त बताता है, ठीक है। तो चलिए हम प्रिडिक्शन करना स्टार्ट करता हूँ, कौन से प्लेयर्स हमारे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। माना जाए के एल राहुल के तो ओपनिंग करने आएंगे और पावर प्ले के छः ओवर में ये अच्छे खासे रन बना के दे सकती हैं, तो ये हमारे लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। निकोलस पूरन की बात की जाए तो इनकी डाउन काफ़ी नीचे है, लेकिन काफ़ी तेज खेलते हैं, ऑलरेडी ये पॉइंट दे ही देंगे। डिकॉक की बात की जाए तो इस मैच के लिए मेरी ये ड्रॉ रहेंगे। मैं जितेश शर्मा को ट्राई करूंगा और परसिमरन सिंह को ट्राई करूंगा, इन दोनों को मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करूंगा। देख सकते हो मैं चार बैट्समैन को ट्राई कर लिया हूं जो कि विकेट कीपर के पीछे रहते हैं, ठीक है। अब मैं आता हूँ बैटिंग में। अब दोस्तों बैटिंग में आपके सामने है शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो को मैं ड्रॉ करूंगा। ऑलरेडी ये दो मुकाबलों में चांसेस मिला लेकिन कुछ भी नहीं करके दिए। पार्टिकल को मैं ड्रॉ करके रखूंगा। नीचे नीचे आने के बाद देख सकते हो हुड्डा, ये पिछले मैचों में पचास पॉइंट दिए हैं, लेकिन अगले मैचों के लिए मेरी ड्रॉ रहेंगे, ऑलरेडी पक्का ड्रॉ रहेंगे। अब मैं आता हूँ ऑलराउंडर्स में, क्योंकि बैटिंग लाइन कुछ अच्छी है नहीं, बट एक है शिखर धवन जिसे मैं अपने टीम में ट्राई कर लिया हूँ। अब ऑलराउंडर्स में आता हूँ, सैम करन को आप लोग हंड्रेड परसेंट ट्राई कर सकते हो, लिविंगस्टोन को जाओ तो ट्राई कर सकते हो। इनकी बैकग्राउंड चेक किया जाए तो देख सकते हो पिछले मैचों में ये पॉइंट जो दिए थे वो छब्बीस दिए थे, तो इस मैच के लिए मैं ड्रॉ करके रखूँगा। कुणाल पांड्या को मैं ड्रॉ करूँगा, लेकिन यहाँ पीछे स्पिनर्स, जिस ग्राउंड में मुकाबला खेला जाएगा वो स्पिनर्स पीछे है, तो कुणाल पांड्या हमारे लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है। अब मैं बात आऊँ बॉलिंग में। अब दोस्तों बॉलिंग में आने के बाद देख सकते हो कि आपके सामने रवाडा है, पिछले मैचों में भी एक विकेट चटकाए थे। बिश्नोई इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, बट पिछले मैचों में काफ़ी महंगे साबित हुए हैं। हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और नीचे आने के बाद देख सकते हो आपके सामने है बहुत सारे ऐसे बॉलर जो खेलने वाले हैं नहीं, बट एक है खेलने वाले नबील हक, देख सकते हो, फिर भी दिखा देता हूँ। ये है आपकी फाइनल टीम। किस कंडीशन से टीम बनाया देख सकते हो, ऐसा कोई भी टीम नहीं बनाएगा, सारे उलटफेर करके मैंने टीम बनाया हूँ पूरी ग्रैंड लीग का, देख सकते हो। जो भी रैंक फर्स्ट पे बंदा आता है उनकी टीम चेक करोगे तो काफ़ी उल्टी पुल्टी टीम बनी रहेगी। वैसे ही सटीक टीम बनाया देख सकते हो किस तरीके से दोनों टीमों के काफ़ी बैट्समैन बॉलर्स उपलब्ध हैं और दोनों टीमों के बॉलर्स और बैट्समैन दोनों उपलब्ध हैं, ठीक है। ऑलराउंडर्स में एक एक हो चुके हैं। तो अब यहाँ से बात आती है कैप्टन और वीसी की, और काफ़ी बंदे का कमेंट भी आता है कि मेरी टीम के कैप्टन और वीसी कौन से प्लेयर्स होने वाली है। मेरी ग्यारह के ग्यारह प्लेयर चल पाती है, लेकिन मेरी सी और वीसी नहीं चल पाती है। तो भी आपको बताऊंगा कि आपके सी और वीसी क्यों नहीं चल पाती है। मेरी टीम के कैप्टन रहेगी शिखर धवन और वीसी की बात कर ले के एल राहुल को ट्राई करूंगा, फिर भी दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको टीम बनानी है, सबसे अलग सबसे डिफरेंट पूरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम देख सकते हो। इस टीम से आप लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में विन करोगे, क्योंकि इसमें काफ़ी बॉलर्स और बैटर्स मिले हुए हैं, देख सकते हो। तो इसमें क्या होगा कि दोनों कैप्टन और वीसी ये पावर प्ले के ऊपर ही आते हैं, मतलब कि ओपनिंग करने आते हैं। तो ऑलरेडी है कि आपको बीस प्लस रन बना के देंगे तो डीटी पॉइंट आपको मिल ही जाएगा, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट होंगे प्लेयर्स, ठीक है।
तो दोस्तों मैं आपको आज के इस वीडियो में बताया हूँ लखनऊ वर्सेस पंजाब के पूरी फाइनल टीम के बारे में। एंड मेरी फाइनल जो टीम मिलेगी ये मैं एक डेमो दे रहा हूँ। मेरी फाइनल टीम टेलीग्राम पे प्रोवाइड होगा। मैच स्टार्ट होने से 10 मिनट पहले जाइए, हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, हमारे साथ जुड़ जाइए, वहाँ मेरी फाइनल टीम आपको प्रोवाइड किया जाएगा। उस टीम से खेल के आप लोग अच्छे खासे पेमेंट को विन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको इतना ही कहूँगा कि लखनऊ वर्सेस पंजाब के 11 प्लेयर्स हूबहू ऐसे ही क्रिएट करना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।